दोस्तों, लगभग चार महीना पहले मैंने YouTube पर एक वीडियो अपलोड किया था BharatPe Interest Account के बारे में। उस वीडियो में मैंने बोला था कि BharatPe Interest Account ठीक नहीं है, उसमें कुछ गड़बड़ है, और उसमें मैंने ये भी बोला था कि BharatPe Interest Account एक स्कैम हो सकता है। तो उसमें बहुत सारे ऐसे कमेंट्स मुझे देखने को मिला जहां पर बोला गया है कि मैंने जानबूझकर भारत पे को स्कैम कहा क्योंकि भारत पे की तरफ से मुझे कोई भी स्पॉन्सरशिप नहीं मिला। और भी बहुत सारे कमेंट्स है जहां पर बोला गया है कि मेरे पास इन्वेस्टमेंट के बारे में कोई भी नॉलेज नहीं है, मैं इन्वेस्टमेंट के बारे में कुछ नहीं जानता, मुझे पहले सीखना चाहिए उसके बाद इसके ऊपर कमेंट करना चाहिए। तो बहुत सारे ऐसे मतलब बहुत सारे कमेंट्स थे। तो आज मैं आपको एक चीज दिखाना चाहता हूं, हो सकता है कि इसको देखकर आप लोगों की आंखें खुल जाए और भारत पे का सच आप लोगों के सामने आ जाए। तो पहले आप आपके फोन पर भारत पे एप्लीकेशन को ओपन कीजिए। भारत पे एप्लीकेशन ओपन हो जाने के बाद आपको नीचे इंटरेस्ट अकाउंट बोल के ऑप्शन दिखेगा, वहां पर आपको क्लिक करना है। तो इसमें क्लिक करने के बाद आपको ऊपर दिखाई देगा कि अप टू 12% इंटरेस्ट आप इसमें अर्न कर सकते हो। तो आप नीचे देखिए थोड़ा सा, इसमें बेनिफिट क्या क्या है। इंटरेस्ट बैंक एफडी में आपको थ्री टू फाइव परसेंट का इंटरेस्ट मिलता है, यहाँ पर आपको अप टू 12% का इंटरेस्ट मिलेगा। इंटरेस्ट अर्निंग बैंक एफडी पर आपको मैच्योरिटी पर ही आपको इंटरेस्ट मिलता है, इसमें आपको डेली इंटरेस्ट मिलेगा। टीडीएस बैंक एफडी पर आपको 10% का टीडीएस लगता है और इसमें 0% का TDS. Lock in period bank में फिक्स्ड होता है, किसी में लॉक इन पीरियड होता है, किसी में नहीं होता है। पर इसमें विड्रॉल ऑन रिक्वेस्ट, मतलब आप जब भी रिक्वेस्ट प्लेस करेंगे आपका पैसा जो है वो विड्रॉल हो जाएगा। यहाँ पर शॉर्ट में मैं आपको बता देता हूँ कि BharatPe Interest Account काम कैसे करता है। BharatPe Interest Account में जब आप पैसा रखोगे तो वो पैसा भारत पे के साथ जो कंपनी का टाई अप है उनके पास जाएगा और वो लोग क्या करेगा, वो लोग दूसरे को लोन देगा और वो लोग दूसरे को जब लोन देगा तो उनसे 20% 24% का इंटरेस्ट लेगा और जब उनको उस लोन से पैसा वापस मिलेगा तो वो आपको 12% का इंटरेस्ट प्रोवाइड करेगा। अभी आप नीचे स्टार्ट अर्निंग 12% में क्लिक कीजिए। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको टर्म्स एंड कंडीशन बोल के एक ऑप्शन दिखेगा, वहां पर आपको क्लिक करना है। देखिए आप कोई भी स्कीम में इन्वेस्ट कीजिए, आपको स्कीम का जो टर्म्स एंड कंडीशन है वो आपको पता होना चाहिए। तो इस स्कीम का जो टर्म्स एंड कंडीशन है वो आप थोड़ा सा पढ़िए। मैं इस वीडियो में ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। टर्म्स एंड कंडीशन में आप थोड़ा सा नीचे जाइए, आपको एक सेक्शन नजर आएगा, what happen in case of delay और नॉन पेमेंट बाय बोरोवर। मतलब क्या होगा अगर जिनको लोन दिया है कंपनी वो अगर डिले करता है पेमेंट करने पर, या फिर अगर वो कंपनी को पैसा वापस नहीं करता है तो आपके पैसे के साथ क्या होगा। इस सेक्शन को आप ध्यान से पढ़िए। और नीचे वाला जो लाइन है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नीचे वाला लाइन में लिखा है कि अगर बोरोवर से पैसा वापस नहीं मिलता है तो आपके इंटरेस्ट तो छोड़ो, आपके प्रिंसिपल भी गारंटेड नहीं है, मतलब आपको कोई भी पैसा वापस नहीं मिलेगा। मुझे लगता है कि इस सेक्शन को देखने के बाद आपको समझ में आ रहा होगा कि इसमें कितना रिस्क है। इतना रिस्क तो म्यूचुअल फंड में भी नहीं है।
इतना रिस्क तो स्टॉक मार्केट में भी नहीं है। पिछले वीडियो में किसी ने कमेंट करके मुझे बोला है, आपको पता है कि भारत पे का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? दोस्तों ये सारे जो प्रॉब्लम है ना, ये सबका प्रॉब्लम है, क्योंकि नॉर्मल जो आम आदमी है वो कंपनी के टर्म्स एंड कंडीशन देख के इन्वेस्ट नहीं करता है। उनका ब्रांड एम्बेसडर को देख के, उनके मतलब जो ऊपर में लिखा होता है एप्लीकेशन के ऊपर गारंटेड 12% का इंटरेस्ट आपको रिटर्न आपको मिलेगा, ये सारे चीज देखकर वो नॉर्मल आम आदमी इन्वेस्ट करता है। तो ये जो प्रॉब्लम है वो भारत पे का है। भारत पे को ये जो रिस्क फैक्टर है वो ऊपर में ही लिखना चाहिए था। अगर आपको ये सारी चीज देखने के बाद अभी भी लगता है कि आपको BharatPe Interest Account में इन्वेस्ट करना चाहिए तो आपको बिल्कुल करना चाहिए, क्योंकि पैसा आपका है, फाइनल डिसीजन भी आपका ही होना चाहिए। पर मैं BharatPe Interest Account में आपको इन्वेस्ट करने के लिए कभी भी रिकमेंड नहीं करूंगा। तो दोस्तों बस ये था आज का वीडियो। मुझे आशा है कि आपको ये वीडियो बहुत ज्यादा पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। नीचे कमेंट करके मुझे जरूर बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखें, क्योंकि ऐसा ही इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आप लोगों के लिए लाता रहूंगा। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।